कॉन्फरेंस आप देख सकते हैं बिहार के मुक्य मंत्री नितीश कुमार और बिहार के मुक्य मंत्री सुशील कुमार मोटी, बीजेपी के प्रदेश सद्यक्ष संजाज जाइस्वाल, बिहार प्रभारी देवेंद्र फर नवीस, इसके अलाबा आप देख सकते हैं बिखार बें मंत्री श्री भीजेद जियादम गी, मंदिय सांसथ श्री लेलाज सिंगी, साथी हम सब के बीच उपस्कित बिहार सरकार के उत मुख्य मंत्री और भागए वरिष्ट नेकाश्री सुषित कुमार मोदी जी, बिखार प्रदेश वभारी सहरा राजय सभाद दियार की एक इस चुलाओ के रिश्टिकोंग से हमारे चुनाओ के प्रभारी साथ पूर्व मुख्य मंत्री माहराश के स्री लेवेरिट वर्डविस्की और भादा के वरिष्ट नेकाश और बिहाद सड़कार के मंत्री श्री प्रेव कुमारी, तकाहयाउं पस्तित, सभी प्रत्रकार बंदों आप सभी का मैं इस प्रत्रकार वारता में हादिक स्वागत और अभिनदन करता हूं सदानाती श्री नरेत भाइबोदीरी के नित्रित में केड़ में जरीट कल्णार को समर्पित में इरादों वाली NDA सरकार है जैसा कि हम सब जानते हैं कि करोना जैसी वैशित महामारी के समय केड़ की मुदी सरकार ने जिस परता से और सजगता से लड़ाई लड़ी है वहाद पूरे विश्व में एक उधारण है ठीक उसी प्रकार से विहार में श्री नितिश कुमार जी के नित्रित में NDA सरकार ने करोना में खिलाफ जो कदम उठाए हैं और उसके हमें जो सफलताय मिली हैं वह अभी अध्यन सरानी है विहार में NDA के सबसे पुणाने सहयोगी जनतादर युनाइटेट के साथ श्री नितिश कुमार जी के नित्रित में समाज के हर वर्ग का विकास हुआ है गाव गरीब और किसान के लिए बनाई गए योजनाएं हर व्यत्ति तक पहुँची है सड़क सुरक्षा या शिक्षा विहार के विकास का सबसे मूल आधार है और विज़त 15 वर्षों में विहार की NDA सरकार ने अपने अथक प्रयासों से बदहाल विहार को फुशहाल विहार में तब्दिल किया है इस करोना काल में भी केजर सरकार द्वारा छट तक के लिए जो मुफ्त राशन गरीबों को दिया गया है वह आज तक विश्व के किसी देश के इतिहास में या काम नहीं भाता उसी प्रकार P.M.K.S. पंड से दो-पांसों बेट की अस्पतार तीन महीनों में बिहार में बना लिए गए और यह सब तभी सम्मों हो सका जब केजर और बिहार दोनों जगहों पर NDA की सरकार है आप सब को मैं बताना चाहता हूं कि भात्य जंता पार्टी इस चुनाओं में जदियू के साथ अचूट गडबंधन है साथी हमारी विकास शीर इंसान पार्टी से सकरापना बाक्चित मीचत रही है आप सब जानते हैं कि जदियू के साथ हिंदुस्तान आवाम लोच्चा भी NDA गडबंधन का एक आहम साज़ेदार है लोच्पा हमारे सहयोगी थे कि तो बिहार में भाजपा और जड़ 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 गडबंधन है उसमें श्री नितिश कुमार जी ही हमारे गडबंधन के चेहरे हैं इसमें कोई भाजप नहीं है लोच्पा नेता श्री राविलास भासवान जी का हम सम्मान करते हैं और वह जल्दी स्वस्थ हो जाए इसकी भी हम इश्वर से पाहना करते हैं अब मैं श्री नितिश कुमार जी को अमंत्रित करने से पहले मैं पुनह एक बार दोहराना चाहता हूँ कि बिहार में एंडिये के नेता श्री नितिश कुमार जी ही है श्री नितिश कुमार जी एक बार फिर तीम चौप हाई मुहमत के साथ बिहार के मुख्यमंद्री बनेंगे NDA गडबंधन में वही रहेंगे जो नितिश कुमार जी के नित्रितु को स्विकाल करते हैं बिहार में एंडिये शेनिदिश नुहाजी के नित्रितों में फिर से तो एदाव 10 का इतिधास बनाएगी और 34 प्रजेक्ट के साथ सरकार बनाएगी अब मैं मानलिया मुख्यमंद्री जी को आमन्सित करता हूँ कि वो इस प्रेस वारता को संबोदीर करेंगी यहां पर उपस्थित यहां पर इस कारिक्रम में उपस्थित मन्ये उप मुख्यमंद्री श्री सुशिलकुमार बोधी जी महाराष्ट के पुर्व मुख्यमंद्री श्री देवंद्र फर्णविज जी भारती जन्ता पार्टी के बिहार के संगठन प्रभारी स्री पुकेंद्र यादर जी भारती जन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष संजे जैसवाल जी हमारे साथी और बिहार सरकार के मान्य मंत्री प्रेम कुमार जी और यहां पर वस्तित जिनता दल्यू के हमारे सभी संभानित नितागन, प्रुदेश अध्यक्ष पसिस्थ भाई, कार्थकारी अध्यक्ष असुक चौधरी जी, पिजिंदर यादव जी, रसिपी सिंग जी, ललन जी, मैं सबसे पहले आप सब लोगों का अभिनंदन करता हूँ, आप इतरी बड़ी संख्या में, यहां पर मौजूद हैं, और यहां पर जो बुनियादी बाते हैं, उसकी जानकारी, संजेज आसवाल जी ने दे दिया, जो हम लोगों का गटवंदन हैं, इसमें बादचीत हो चुकी है, और हम लोगों की बादचीत पहले ही हो चुकी थी, लेकिन उसका कोई एलान नहीं किया गया था, और अब उसके बारे में विस्तित रूप से जानकारी दे दी जाएगी, आज इन्होंने बता दिया है, जो जन्ता गल्यू है, उसके जिम्में 122 सीटें दी गई हैं, और उसी के अंतरगत, हम पार्टी को, जीतन रामाजी जी की पार्टी को, उसी के अंतरगत हम लोगोंने साथ सीटें दी है, भारतिय अंता पार्टी के पक्ष में 121 सीटें हैं, और उसी के अंतरगत, इन लोगों की बाचित जो इन्होंने बताया कि अंतिम चरण है विकास्षील इनसान पार्टी के साथ, उसी के अंतरगत उनको सीटें देंगे, और जहां तक दोनों के बीच में कंस्टिचुएंसी का सवाल है, कौन-कौन विदान सवाथ्चेत्र किनके जिम्मे है, उसका भी निरने हो चुका है, और मैं समस्ता हूं कि आज, वो 22 और 121 तो है, तो बतादें लोगों को, या ऐसे ही आप रिलीज कर दिया जाएगा, यह तौर पर कि इनके जिम्मे कौन से सीठ है, हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं, और बिहार के विकास के लिए, जो भी काम है, वो किया गया है, और इसके बाद भी आगे, मिल जूल कर हम लोग काम करेंगे, एक साथ काम करते हुए, हम लोगों का एक लंबा अबसर है, और जो कुछ बिहार में हुआ है इसके बारे में सब लोगों को जानकारी है। कुछ लोगों के द्वारा बिला वज़ा बहुत सारी बाते की जाती है। मैं उन सब चीजों का कोई महत तो नहीं देता हूं। सब को मालूम है कि हम लोग का अगर पिछले 15 वर्सों से हम लोग काम करने हैं 15 साल है। और उसके पहले 15 साल तक लोगों को काम करने का मौका मिला था। उनके द्वारा क्या किया गया था। क्या आर्थिक इस्तिती थी। क्या रोजगार था। क्या कानुन विवस्था कि स्थिती थी कितने बड़े पैवाने पर जो हत्याएं होती थी सामुहिक नरसंगार की घटनाएं घट्टी थी क्या नहीं होता था उसमें कितने दंगे होते थे सारी बातों से लोगों को मालूम है और कहां कौन सा विकास का काम था कहीं कोई सड़क था कोई सड़क भी ठीक से था एक भी काम नहीं था कहां किस तरह से स्कूल चल रहा था क्या हालती कोलेजों की यूनिवर्स्टी तक में जो सिक्षक थे प्रोफेसर्स थे उनको कब तंखा मिलता था कितने दिनों पर तंखा मिलता था, हम लोग जब आए 2005 में और 2006 से जो हम लोगों ने काम करना चुरू किया सab चीज समय पर करना शुरू किया चा शिक्षा का छेतरो, स्वास्ट का छेतरो विकास का छेतरो और हम लोग प्राणम से कहते रहे न्याय के साथ विकास, यानि हसमात के हर तबके का उत्थान और हर इलाके का विकास, वही काम हम लोग करते चले आ रहे हैं, किसी विच्छ थी और इसके बारे में तो सब को पता है और किस तरह से हम लोगों ने काम किया, ये बता रहे थे भी, संजेय जैस्वाल जी, इधर की घटनाओं के बारे में कुछ जानकारी नहीं ने दे दी, और कितना ज्यादा ये जो कोरोना का प्रकोप हुआ है, दुनिया भर में, कोविड-19 से दुनिया भर के लोग प्रभावित, और कहीं नीचे जाता है, फिर उपर जा रहा, ये स्थिती एक दूसरे तरह किये, लेकि से भी तीन हजार जादा है, हमारा देश के एवरेज से भी प्रतीर दस लाट की जन संक्या पर जितनी जांच हुई ये हो रही है, उसमें भी हम लोग आके हैं, और जहां तक सवाल है कि जो लोगों की मृत्य होती है, उसकी भी कमी है हम लोगों के हां, और जो लोग ठीक होत होते जा रहे हैं, उसकी भी संक्या हमारा 93 प्रत्सत से जादा है, तो हर प्रकार से काम हो रहा है, लेकिन बहुत तरह की बात लोगों के, जिसको प्रवासी कहा जाता है, मैं तो प्रवासी सब्द का पक्सदर नहीं मैं सुरू से बोलता हूँ, देश तो एक है, देश के अं नहीं है, लोगों को ठीक से मालूम नहीं है, यहां पता नहीं है, कि केरला के लोग या महरास्त के लोग बिहार में हैं की नहीं है, तो ठीक से तो मालूम नहीं है, तो बिहार के लोग भी सब जगार जाते हैं, या जहां कहीं भी इच्छा होती है, जाते हैं, अब वहां थे परिशानी में थे तो हम लोगों ने तो एक एक लोगों से संपर्क किया गया और सब लोगों को जो भी है बत्पे कीस लाख लोगों को एक एक हजार रुपया के सहाथता राज सरकार की तरफ से किया गया और जो गाइडलाइन था जारी उसमें एक जगह से दूसरे जगह जाने का नहीं था तो एक यंद्र सरकार में निरने लिए एप्रील महीने में और जो रेल गारी से आने के सुवधा की गई कितनी बड़ी संक्या में हमारे लोग आये और लोगों के साथ कितना यहां किया गया अलग अलग लोगों को जिसमें था कोई आठ जगा से आये जिनके स्थिति वहां ज्यादा ठीक नहीं थी उनको अलग हम लोग 14 दिन तक रखे कोरिंटाइन सेंटर और उसमें एक एक लोगो पर तिर्पन सौ रुपया 14 दिन के अंदर हम लोग ने खर्च किया तो लोगों को तो मालूम कुछ राता नहीं है कि केंद्र ने बदद किया कितना जिसकी चर्चा इन्होंने कर दी किस तरह से लोग जो हो लोगों को सुविधा हो जाया है चार उत्रफ सरकार की तरफ से किय लेकिन कुछ बाते तो यह की जाती है तो एक बात है और हर प्रकार से हम लोग एक एक तरह का इंज्याम करके रखें और एक चण अभी तो आप चुनाव आ गया तब चुनाव आ गया तो जितने सरकार के और जो डिपार्टमेंट के लोग लोग है धिकारी है यह उनका जैसे ही चुनाव आयोग के द्वारा भुसना की जाती है डेट हमको जब से मौका मिला है तब से जिस दिन एनाउंस हो जाता है चुनाव का प्रेलेक्शन कमिशन के द्वारा उसके अगले दिन या उसी दिन हम ऑथोराइज कर देते हैं सब काम के लिए चीप सेक्रेटरी को तो इस बात को जान लिजिए हम लोगों को तो इतना कम समय है और ऐसी परिष्टिती में चुनाव हो रहा है तो सब लोगों को पूरी तैयारी करनी है और हम लोग चुनाव कर रहा है तो हम लोग तो अपनी डम से जो काम है और एक बात में बता देना चाहता हूं कि हम तो ज जेवा का अवसर प्राप्त करने की कोशिश करें जंता मालिक है उनको तै करना लेकिन कुछ लोगों के द्वारा किस-किस तरह का बयान दिया जाता है मुझे तो आश्र होता है और आज तो हम कुछ अकवार में देख लिए कि जिसका जेडी उसे कोई रिस्ता नहीं है उसका चखात दिया कि आर जेडी जोएंग किया तो जेकियों में आई नहीं अब परिस्त दें था दो तीन अकवार में हमने देखा आश्र मुसको लगता है इसलिए हम तो आग्रह करके कि चीजों की जाच करके अब फोटो छपा हुआ है फोटो छपा है गवार तो वो कब हम लोग एमेले बनाए एंपी बनाए 14 से ही जाता तो कुछ चीजों को तो देख करके महिद्ना ही कहूंगा मुझको दुख नहीं होता सवेरे मेरी आदत थे अखवार पढ़ने के तो हम जब सवेरे अखवार पढ़ते हैं तो उस तरह से हम देख नहीं पाते हैं काम के चलते दिल्ली में जब तक थे तब तक एक दो ग उसके बारे में बता दिया और यह तो बीजेटी ही अपनी तरफ से जो ही बात होगा कह देंगे क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है उसके हमको कोई लेना देना नहीं है कोई मतलब नहीं हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं और मिलकर आगे भी काम करेंगे मिलकर हम लोग साथ मिलकर के चुनाव लड़ेगे और जो इनका भारती जनता पार्टी का ही जो विचार था हम लोग के साथ विमर्स के दोरान इनकी जो इच्छा की उसका ही पालम करते हुए हम लोग की तरफ से हम पार्टी के साथ उनके साथ बार्ची थुई और ये बात कर रहे हैं विकासिल इंसान पार्टी के साथ और जो बात एक तरफ तो हो ही गया है उनका तो साथ सीट और साथ का जिन सीटों पर वो लड़ने वाले हैं उसका भी उनको सुझना दे दी गई और उसमें तो लगता है छे सीट तो पहले ही फेज़ता है तो ये सब का एलान के बारे में सब लोगों को मालूम है और विधिवत आज जो दोनों दल का है और दोनों दल के माध्यम से और लोगों को जो इसके साथ जोड़ा गया है तो उनके बारे में भी पूरी बात एक एक सीट के बारे में आप लोगों को उपलब्द करा दिया की कौन कोई किस जट चत्र के हैं इसका गैलान कर देंगे तो हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं बिलकर काम करेंगे हम लोगों के मन में किसी भी तरह की कोई गलत फामील communication को or us की कि किसी को अगर कुछ कहने से उसको आनंद आताब कोई ले देना नहीं है लेकिन हम लोग मिलकर जैसा कि मैंने कहा है काम करते रहे आगे भी काम करेंगे किसी तरह का हम लोग के मन में कोई confusion यह किसी प्रकार की गलत फामली नहीं और यह सौभाविक है कि इस बार यह जो इस्थिती रही है कोरोना की आप इसमें कई चीजों को काम करने तोड़ा विलंब जरूर हुआ है किसी भी चीज के बारे में निर्ने लेना लोगों से बातशीत करना वो सब सब होता है लेकिन अब एक एक चीज के बारे में फैसला हो गया है और लोग अपने अपने candidate के बारे में अंतिम निरणे लगवग ले चुके हैं हम लोग सो candidate के बारे में निरणे ले चुके हैं आपका भी निरणे लगवग दुख रहा है तो इसका भी कि मनुस्य का खुछ न पुछ छिसंटा ऐसा होता है जो इस प्रकार की बात क्षापविक यह तो यह कोई ऐसी बात निए कि यह आस खाविक है यह 30 छाइब लाख कुछ कर लिजिये कुछ पृतिसत लोग तो ऐसे होते ही हैं कि कि वह किस किस तरह से बोलेंगे किस तरह की बात करेंगे तो यह कोई ऐसी चीज नहीं है यह तो चलता ही रहेगा उसे कोई मतलब नहीं है और झरूर काल बिहार को आगे बढठाना हम सब लोगों को मिल कर के एक दम बिलकूर सक्षम बिहार हम लोग बना रहे हैं और कितना तेजी से इसके बारे में तुम लोग बोलते रहें क्या बजट था भाई कितना कम बजट था बताईए और अब कितना बड़ा बजट है सबीस हजार क्रोर रुपिय का बजट होता था और हम लोग 2,011,000 क्रोर रुपए तक पहुँँचा दिये बजट से ले करके एक चीज के बार में और वो सब बाक होगी तो हम लोग डीटेल भी देंगे नौकरीओं के बारे में कितने को नौकरी हमनों के कार्जकाल में मिली है कितने लोगों को सेवा करने का मोगा मिला है कि एक एक चीज के बारे में तो हम लोग तो इन सब चीजों के बारे में काम करते रहे और काम ही करते रहेंगे यही हम लोगों का कर्टब्य है तो अभी तो अपनी तरफ से इतनी बात कहनी थी अब बाकी तो अब भुद्धी जी भुद्धो धन्यवाद मानिया के मंसी जी ने विस्तित बताया है पर आपको कोई प्रश्ण हो आप सब को तो आप पूछ से नितिश जी चिराग वासवार आपकी सरकार को नाकाम बता रहे हैं उंके पिता मोधी सर्कार में बंतरी है जिनकी तस्विर आपने पर लगाए के लिगांगे कि क्या अजएपी के सब्सां है के नहीं है और निकीश जी आपसे सवाल है कि चिराज जो बार-बार अपने करते हैं क्या आपकी प्रपिप्रिया है और उनके प्रपिटा वोधी कामिट का हिस्सा है आप क्या चाहेंगे कि क्या एक पी के साथ प्रपिजेपी अपना समद्ध केंदर पर भी तोड़े डिखे कौन क्या बोलता हम पहले ही काने उसमें मेरी कोई रूची नहीं है जिसकी जो इच्छा वो बोलता रही लेकिन आपने स्री राम बिलाज पासवान की चर्चा की अब अब लौट पासवान यह स्वस्थ है हम सब लोग चाहते है कि उस्वस्थ हूं हम लोगों Rogers उनसे एक लगाव है बहुत पुराना लगाव है लेकिन आप जो पूछ रहे हैं हम से तीरा मिला स्पासवान जी अभी जो राजिसावा में पहुंचे तब बिना जेडियू के मदद के पहुंचे कि आप जड़ा बताइए तो काईगो सीट है विहार बिधान सभा में दो है न तो बीजे पीने और जेडियू नहीं तो टिकट दे करके राज सभा पूंचा है तो यह सब बात जो कोई बोलता रहता है हमको उसे क्या मतलब है और आप जड़ा बता दीजे कि जो पार्लामेंट का चुना हुआ जिसमें छे सीट मिली कि तो कौन नहीं होगा कितना कितना बार ओ मेरे साथ राम बिलास पास्वान जी है वह सुषील मोदी जी हम और राम बिलास-पास्वान जी कह पार्ब सेटा है ना प्लूल झो बता देगी कि देखे ये एक मिनट रुख जौन हैर कुछे हम का जाओ देने दो ना देखे डॉक्टर संजा जैस्वाल जी ने बहुत स्पस्ट कर दिया है कि विहार के अंदर एंडिये में वही रहेगा जो नितीज जी को विहार एंडिये का नेता शुकार करेगा और इस चनाओं में भार्चिंता पार्टी ने नितीज कुबार जी को मुख्य मंत्री को अमीदवार घोशित किया है कल सरकार निशित बनेगी तो मुख्य मंत्री भी नितीज कुबार होंगे तो इसलिए नितीश कुमार को जो अपना निता श्विकार करके काम करेगा वही NDA के अंदर बिहार के अंदर हिस्सा होगा और अमिलास जी तो केंदर में मंत्री हैं वो केंदर मंत्री अस्वस्त है वो और जैसा भी कहा डॉक्टर संजेज आसवाल जी ने कि अगर वो स्वस्त होते तो शायद आज ये स्थिती पैदा नहीं होती इसे कोई if and but का सवाल नहीं है अब मेडिया से भी आगरे करूंगा कोई confusion मत रखिये ये ऐसा गटबंदन है और आज का संबन्द नहीं है 96 से लेकर आज तक बीज के कुछ दो-तिन वर्सों के कारकाल को छोड़ दें इतना लंबा अनुभा और कारकाल हम लोग कर रहा है कोई if and but नहीं है और कोई बीजेपी जेडियू और साथ में व्याइपी पार्टी और हम पार्टी ये चार दोलों का गटबंदन है और इसलिए ये भी आपको बताया गया है कि अगर आउशकता पढ़ेगी तो चुनावायव को हम लोग लिख कर देंगे चुकि ये सूचिना मिल रहे कि बहुत सारे निर्दलिय लोग भी ये अन्य जो इतने दरजनों दल बने हैं बिहार में वो हो सकता है कि कोई मुख्यमंत्री के फोटो का इस्तमाल करे कोई हो सकता परदान मंत्री के फोटो का इ इस्तमाल करता है तो चनवायोग को जो उनकी अपनी धाराएं अपना कोड है उसके उनसार और वो कारवाई करने के लिए स्वत्तिनत्र होंगे लिए अरे वही एक बार जब घोशना कर दिया तो कोई इफ एंड बट नहीं है जितनी भी सीटे जिसको आए नितीश कुमार जी को दो लगातार हमारे मुख्यमंत्री है जब हम साथ में रहे हैं आज भी मुख्यमंत्री है और आगे भी विहार के इस गटबंदन के वही उमीदवार हैं और वही मुख्यमंत्री रहेंगे इसमें संक्या किसको क्या आई नहीं आई क्या हुई इसका कोई स अब ट्वीट करें ये भी आपता है किजेगा मनीज जी कि मैं कब ट्वीट करूँ ये अपता है आप ही लग कीजिएगा मैंने तो कह दिया कि राम विलास जी केंदर की सरकार में मंत्री है रामिलास पासवान जी केंदर की सरकार मंत्री अस्वस्त है ये सब कोई विशय नहीं है मेडिया से आगर करूना के अनावस्य कि विश्यों को जो उच्छालने का प्रयास किया दर उसमें किसी को सफलता नहीं मिलेगी ये सा अटूट गट बंदन है इसलिए हम लोग मिलकर मंत्री सीटे आएंगी मुख्या मंत्री नितिशक मार होंगे इसमें कोई इफ और नहीं कहीं कोई कन्फीज़न ही अजय है नियुक्त है इसलाग दस लाग पास्यास पर ड़िए वन्याज़गा इसलाज़गा नेका है तो करिई टिश्या कि यहां पर भुपेंद्र यादव जी बैठे हैं फॉर नवीज जी बैठे हैं और अमित शाह जी ने और प्रधान मंत्री जी ने एक दर्जन बार नितीज जी के बारे में सारा स्टैंड और सारी चीज़ें सफस्ट कर दिया उसके बाद भी सवाल पूछने तो अश्चर लगता है इसके बाद और क्या चाहिए सबस्क्राइब कर देंद्र करों कि इस प्रेस वारता को धन्रवाद देते हुए इसका सब्सक्राइब इस अप्रेस गुए इस आप में रोज करना कि मानिए भुपेल जिसे कि वह सभी को समोधित करें इस आपिंद्र ठाव पुंद्र फिर्ट ब्रेस से में तो अबनी इस जो है इस जो बी आदमी जो बी बेंदी कि भार्टी जन्ता पार्टी के सिम्मल के खिलाब कहीं भी चुनाव लड़ता है भार्टी जन्ता पार्टी के सभिजान में विवस्ता है वो पार्टी का सदस्तिन नहीं लड़ता है पार्टी पूरी तरीके से बिहार में, NDA के, NDA में, नितीश कुमार जी के नेतरतु में चुनाव दढ़ रही है और हम ये मानते हैं, कि हमारे प्रधारमंत्री माने नरेंदरमोदी जी के नित्रपु में, पूरे देल फर में, जो गरीब कल्याड के कारिक्रम किये गए, देश में आर्थिक रूप से, सामाधिक रूप से, पिछड़े लोग हो, पिछड़े हो, अतिज़े हो, दलित हो, वन् उन सभी कार्यों को बिहार में भी निटीज जी के निट्रतु में आगे बढ़ाए गया है पर अभी मानिय मुख्यमंत्री जी ने, मानिय सुशिर मोधी जी ने बहुत इस्पष्ष रूप से कहा है और हमारा इस्पष्ष रूप से कहना है कि इस चुनाव में कर्शन जंतान उनाइटेल भांते जर्था पार्टी और हमारी दो सैयों Tokyo है उनको तीन चौदाइं गहुमत मिलने वाला है और शार सरकार में मिलने वाली इसलिए आपिते सभी कह्यासों इंडों करो मिल रहा है थुझ ऑपने आप evie अब आपको अप्राइब गोगाइब अप्राइब करें तो शांत हो जाएब तो जैसा भी नितीज जी ने और डटर संजय जैस्वाल जी ने सारी बातों को रख दिया है मैं संचेप में इतना ही खाऊंगा कि हम चुनाओ विकास के मुद्दे पर चुनाओ लड़ें नरेंद्र मोदी जी की केंद्र की सरकार ने जो बिहार में काम किया है और नितीज जी के नेतृत में जो एंडिये ने बिहार में काम किया है और मैं तो विपक्ष को चनावती देता हूँ कि हर चनाव में सड़क, बिजली, पानी ये मुद्दा होता है अगर हिम्मत है तो बिजली को मुद्दा बनाए सड़क को मुद्दा बनाए अगर हिम्मत है तो पानी को मुद्दा बनाए कोरोनों का मुद्धा बनाए बार को मुद्धा बनाए जो प्रवासि मजदूर उनको मुद्धा बनाए आज एक एक मुद्ध का प्रभावी तरीके से हम लोगों ने समाधान करने का प्रेयस किया है उसे मित्रो मैं सभी पत्रकारों का धन्यवाद देता हुआ और इस विश्वास के साथ कि हम तीन चौथाई के मुखमत से नितीज कुमार जी के नेतृत में फिर से बिहार के अंदर सरकार बनाएंगे और विकास के मुद्धे पर जंता के मीट में जाएंगे जैहिं जैवार ध क्यों कर दूरम जांगे यह जाएंगे यहाँ आ जाएंगे प्सक्ता है ह मुवडेक एत्य punctite Life.